हेलो गाइस, मेरा नाम रावी जोशी है और मैं आप सभी के लिए लाई हूँ एक नई कहानी ishq aur Dard. तो चलिए सुनते हैं। अब रात काफी हो चुकी थी। आसमान में तारे भी अब पूरी तरह से अपनी रोशनी बिखेर रहे थे, जिससे आसमान और भी ज्यादा खूबसूरत लग रहा था देखने में। कि तभी अचानक से धीमी धीमी बारिश होने लगी। महेश्वरी जी कुर्सी से खड़ी होते हुए बोली, चलो अब नीचे बारिश होने लगी है, नहीं तो बीमार पड़ जाओगे। अतुल का तो जाने का बिल्कुल भी मन नहीं था, लेकिन वह अपना मन मारकर उसे जाना पड़ा। सभी लोग टेरेस से नीचे आ गए थे। अनाया का तो मन खाना खाने का बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि अभी उसने इतनी सारी आइसक्रीम खा ली थी, इसीलिए वह अपने कमरे में चली गई। अर्नव और अतुल दोनों ही अपना काम करने चले गए। अतुल अपनी म्यूजिक प्रैक्टिस के लिए प्रैक्टिस रूम में और अर्नव अपने ऑफिस के बचे काम को पूरा करने के लिए अपने कमरे में। महेश्वरी जी का भी दिल नहीं था खाना खाने का, तो वह भी अपने कमरे में चली गई। अनाया अपने कमरे में आने के बाद बालकनी में खड़ी हो गई, जहां कई सारे छोटे छोटे प्लांट लगे हुए थे, जिसकी वजह से उसने कई सारे फूल भी आ गए थे। बारिश धीरे धीरे कर तेज होने लगी थी। अनाया बालकनी में लगे झूले पर बैठ गई, जिससे झूला थोड़ा आगे पीछे हो रहा था और बारिश बूंदें अनाया के पैरों को छू रही थी, जिसे उसे हल्की हल्की गुदगुदी हो रही थी, जिससे उसे एक अलग सा ही सुकून मिल रहा था। अनाया अपनी आंखें बंद कर बारिश की बूंद को महसूस कर रही थी, लेकिन आसमान में अब और भी ज्यादा काले बादल छने लगे थे। धीरे धीरे कर आसमान में बिजली कड़क रही थी और बारिश अब ओलों में तब्दील हो चुकी थी, जिससे अनाया के पैरों में भी कुछ ओले पड़ जाते हैं, जिससे अनाया को दर्द महसूस होता है। तो एक पल में ही उसकी आंखें खुल जाती हैं और वह सामने देखती है तो मौसम बहुत खराब हो चुका था और हर तरफ काले बादल छाए थे, जैसे किसी आने वाले खतरे की खबर दे रहे हो। अनाया झूले से खड़ी होकर जल्दी से कमरे में चली जाती है और फिर वह अपने बिस्तर पर लेट जाती है और अपनी आंखें बंद कर लेती है, लेकिन कुछ देर बीतने के बाद भी उसे नींद नहीं आती। बस उसके कानों में बिजली के कड़कने की आवाज ही गूंज रही थी, जिसे वह चाह कर भी नहीं सो पा रही थी। तो वह बिस्तर से खड़ी होकर बुक सेल्फ से एक बुक निकाल कर पढ़ने लगती है और ऐसे ही पढ़ते पढ़ते उसे कब नींद आ जाती है उसे भी नहीं पता चलता। अगली सुबह छह बजे बजे अनाया नींद में ही करवट बदली जा रही थी। उसके माथे से पसीना टपक रहा था और उसके चेहरे पर बेचैनी की लकीरें उभर आई थी। सपने में कोई अनाया को जबरदस्ती अपने साथ खींचकर ले जा रहा था। अनाया लगातार कोशिश कर रही थी उससे अपना हाथ छुड़ाने की, लेकिन वह अनाया को घसीटते हुए ले जा रहा था। उसके चेहरे पर एक मास्क लगा हुआ था और वह बेहद खौफनाक लग रहा था। वह बिना किसी भाव के आगे चला जा रहा था और साथ में जबरदस्ती अनाया को भी खींच कर ले जा रहा था।
कि तभी सामने आदित्य आ जाता है तो वह शख्स आदित्य को गोली मार देता है और अनाया के मुंह से एक जोर की चीख निकलती है और वह एकदम से उठकर बैठ जाती है। उसका पूरा शरीर पसीने से भीग चुका था और वह लंबी लंबी सांसें लेने लगती है। अनाया बहुत ज्यादा डरी हुई थी और फिर वह अपने आसपास देखने लगती है तो वह अपने कमरे में होती है। तब जाकर अनाया सी सांस में सांस आती है और वह अपने माथे से पसीना पोंछते हुए धीरे से कहती है, सपना था। कि तभी अचानक से अनाया का फोन रिंग करने लगता है तो वह घबरा जाती है, लेकिन फिर अपने फोन की तरफ देखती है जिस पर रेशमा का नाम शो हो रहा था। अनाया खुद को नॉर्मल करती है और फिर कॉल रिसीव करते हुए कहती है, हेलो। दूसरी तरफ रेशमा अनाया को कॉलेज के पास वाले कैफे में मिलने के लिए बुलाती है। अनाया जल्दी से तैयार होकर जाने लगती है तो डाइनिंग टेबल पर पूरा परिवार ब्रेकफास्ट कर रहा कि तभी अचानक से आलोक जी अनाया को देखकर चौंकते हुए कहते हैं, कहीं हम सपना तो नहीं देख रहे या फिर हमारी आंखों का वहम है। अभिनव टोश खाते हुए कहता है, नहीं डैड, आपको कोई वहम नहीं हुआ है, आपके सामने अनाया ही है। अतुल जो अभी आधी नींद में अपने मुंह पर हाथ रखे उबासी ले रहा था वह डाइनिंग टेबल के पास से गुजरता है तो आलोक जी कहते हैं, अतुल नींद पूरी हो गई? तो अतुल नींद में कहता है, नहीं डैड, अभी तो मुझे नींद आ रही है। आलोक जी अतुल को डांटते हुए कहते हैं, सुबह के से नौ बज गए हैं और तेरी अभी तक नींद भी पूरी नहीं हुई, और देख अनाया नहा धोकर तैयार भी हो गई। अतुल उबासी लेते ही कुर्सी पर बैठे हुए कहता है, डैड आप मजाक अच्छा कर लेते हैं, वह तो मुझसे भी बड़ी आलसी है और आपको एक सच बताऊं वह तो अभी उठी भी नहीं होगी। अभिनव इंटरेस्ट के साथ कहता है, और भी कुछ? तो अतुल मुस्कुराते हुए कहता है, अभी तो खत्म कहाँ हुआ है भाई, आपको पता है। महेश्वरी जी अतुल को चुप रहने का इशारा करती हैं, लेकिन अतुल उन्हें कहता है, दादी क्या आंखों से इशारे कर रही है, मुझे भाई को बताने दो ना कि भाई और डैड के ऑफिस के जाने के कितना देर बाद अनाया उठती है और उठते ही उसे अपनी ब्लैक कॉफी चाहिए होती है, नहीं तो घर पर अनाया तूफान मचा देती है। महेश्वरी जी अपने सर पर हाथ रख लेती हैं क्योंकि वह अपने इस बेवकूफ पोते का करे भी क्या। अतुल अनाया की बुराई करने में लगा हुआ था। तभी साइड से मीना आंटी अतुल को पोहा परोसते हुए कहती हैं, और कुछ दू बाबा। अतुल अपना एक हाथ ना में हिलाते हुए अनाया की बुराई करने में लग जाता है। पीछे खड़ी अनाया गुस्से से लाल हुई जा रही थी। वह अतुल के कंधे पर हाथ रखते हुए कहती है, और क्या क्या करती है। अतुल पीछे मुड़ते हुए कहता है, मीना आंटी आप। और जैसे वह अनाया को देखता है तो उसके मुंह से आवाज ही नहीं निकलती। वह पूरी तरह से हैरान और परेशान हो जाता है क्योंकि उसने ना जाने अभी अनाया के बारे में क्या क्या बक दिया था। और अनाया उसके पीछे ही खड़ी सब सुन रही थी इतने देर से और उसे पता भी नहीं चला। अतुल डर से अपनी आंखें बंद कर लेता है। अनाया गुस्से से अतुल को देख रही होती है जिससे अतुल के चेहरे पर डर की लकीरें उभर आई थी। अनाया गुस्से से कहती है, भाई अभी आप कुछ कह रहे थे ना? लेकिन अतुल की तो डर से हालत खराब हो जाती है क्योंकि अनाया की आवाज ही इतनी गुस्से लग रही थी।
अगर वह अपनी आँखें खोलता तो अनाया तो उसे सचमुच में मार डालती। अतुल जल्दी से कुर्सी से खड़ा हुआ और महेश्वरी जी के पीछे जाकर खड़ा हो जाता है। अनाया गुस्से से बोली, भाई आप दादी के पीछे से बाहर निकलो और बताओ कि किस खुशी में आप मेरी इतनी बुराई कर रहे थे। अतुल डरते हुए कहता है, क्या मुझे पागल कुत्ते ने काटा है? मैं नहीं कर रहा था। सभी लोगों को अतुल पर हँसी आ रही थी, क्योंकि वह बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह कर रहा था। आलोक जी हँसते हुए कहते हैं, अब बस भी करो तुम दोनों। लेकिन अनाया महेश्वरी जी के पीछे जाने लगती है तो अतुल वहाँ से भागकर ललिता जी के पीछे खड़ा हो जाता है। अनाया के कदम वहीं रुक जाते हैं और उसके चेहरे पर एक पल में ही उदासी आ जाती है कि तभी अनाया का फोन रिंग करता है और वह अपने ख्यालों से बाहर आती है और अपना फोन रिसीव कर बाहर की तरफ जाने लगती है। अगर आप आगे की कहानी सुनना चाहते हैं तो मुझे comment सेक्शन में जरूर बताएं।